दैनिक सवेरा अम्हेरे से उजाले की होगा हुश्यारपूर स्थेत मौर्या पैलेस बहादूरपूर में धनवंत्री वैद मंडल हुश्यारपूर की तरफ से हर साल की तरह इस साल भी भगवान धनवंत्री जी का जन्दिवस बड़ी ही धूमधाम से मनाया गया समागम में पंजाब के हर शहर से आए वैद्य हकीमों ने हिसा लिया इस समागम में पंजाब और पंजाब के बाहर से आई हुई आयरवैदिक कंपनियों ने आयरवैदिक मेडिसंस की प्रदर्शनी भी लगाई ताकि लोगों को ज्यादा से ज्यादा आयरवैदिक दबाईयो के महत्व के बारे में बता सके इस रान हुश्यारपूर वैद मंडल के प्रधान वैद सुमन सूध ने कहा कि लोगों को आयरुवेदिक मैडिसेंस का सेवन करना चाहिए क्योंकि आयरुवेदिक मैडिसेंस जड़ी बूटियों दुवारा तयार की जाती है और इसका कोई भी स समरों की दौरान शिरोमनी पंजाब वैद मंडल अमरिसर की तरफ से शिरोमनी चिकित्सा नामक किताब मुफ्त में बाटी गई इस मौके पर मोख्य संसदिय सचिब केडी भंडारी व एस्टी ग्रोप के चेर्मेन हरीश कपूर विशेश रूप से उपस्थित हुए इस मौ प्रमोध सन्यासी, प्रमोध तिवाडी, वैद्य जनक राज, वैद्य योधा मल, वैद्य बीडी शर्मा, वैद्य आरल बल, योगेश शर्मा, वैद्य नर्सरी भगत, राकेश भार्गव, राजेश कुमार शर्मा, रंजीत कौर, एकबाल सिंग, वैद्य हरियोम, वैद्य सुक्तेव सिंग सहित आने लोग भी माजूद थे जितन वंतरी वैदे मंदल पंजाब नो श्यारपूर ने बहुत बड़ा सेमिनार क्राया गया जड़ा कि बवान दन वंतरी जीनों समर्पिसी पंजाप आर्तों जिनने भी वैदिया थिया कि उनने अपने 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 शार ने संपतार रहा है उन बचांदेवी इन रूपता योग और रैस तनुबंतरी मंदल बेश्यार पूर वल्लो एक आजरवेदिक समेलन क्राया गया कुशा वैसे थे हर साल एसमेलन जिलाव मंदल दे-समेलन प्राइस थे नाम्यूम्द क्राया जा रहे है जिए विच पूरे और वड़ियां वड़ियां हस्तियां उपस्तित हुई है इस मेलन दा जड़ा मुख्र देशी है वह ही है कि लोका नू आयुर्वेद बारे जागरुत कराया जावे जिन्ना आयुर्वेद नू बढ़ावा आयुर्वेद दे गया था या हो और भी जड़े एस फील्ड देना दे रहे ने वह एक अपने आपची बहुत वड़ी गल है असी हकीम तिलग्राइकपूर हॉस्पिटल वल्लों और स्टी हॉस्पिटल वल्लों हमेशा दोहीं जड़े लोग आजुर्वेद नू बढ़ावा देने उनना दा तन मानते तन देनाल साथ दे अज भी मैं जड़ा नवनीत कपूर बिहाफ आफ हकीम तिलग्राजकपूर हॉस्पिटल अज हुश्यारपूर देविच जिला वैद मंडल जिजदे परदान सुमन सूजीहन उनना ने आयुरुवेद से मेलन कराया जिस विज आयुरुवेद बारे काफी चर्चा हुई और एह असी जानिया की आयुरुवेदिक बहुत ही प्रचीन पैथी है में जिजदा कोई साइड इफैक्ट नहीं कि जिजदा इलाज प्रोपर वैडल कीता जांता है। ऐसी जिलाज काफी हद तक और विमार आरियां बारे ओ चर्चा देविच आरियाने सन 1947 तो लेके हुन तक हकीम तिलक राजकपूर हॉस्पिटल लोकादी आयुरुवेदिक युनानी चकिछा द्वरा इलाज करदा रहे हैं और अग्गे भी करदा रहेगा और सड़ा अते आयुरुवेदा इकोई नारा है पहला सु कीवे तीर करना